CIVIL SERVICES WITH NEELESH channel आपका स्वागत करता है। कल यूपीएससी ने एक नोटिफिकेशन दिया कि भैया अब तुम्हारा एग्जाम पोस्टपोन हो गया। तो बहुत सारे लोग जो न्यूज़ ढूंढ रहे थे यार कि काश ये एग्जाम पोस्टपोन हो जाए, उन्हें वो मिल गई। लेकिन अब क्या, अब क्या करना चाहिए, अगला सवाल आ गया, क्या मेंस भी पोस्टपोन होगा? तो इस तरीके की आपकी जो भी सवाल हैं उन सारे सवालों का जवाब मैं आपको इसमें दूंगा। ये भी बताऊंगा कि क्या इस टाइम पे आपको optional करना चाहिए, क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, क्योंकि सिलेक्शन के लिए ये तो इंपॉर्टेंट है कि आपको क्या करना चाहिए, लेकिन ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपको क्या नहीं करना चाहिए। तो आइए आगे बढ़ते हैं और समझते हैं चीज़ों को। पहली चीज़, क्या मेंस पोस्टपोन होगा? अब देखो यहां पे मैं आपको अपना ओपिनियन जरूर दूंगा, लेकिन उस ओपिनियन का बेसिस भी बता देता हूं कि क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूं कि क्या मेंस पोस्टपोन होगा कि नहीं होगा। समझ लेते हैं इसको। 2020 का सिनेरियो देखते हैं। जो 2020 का यूपीएससी का एग्जाम हुआ था, आपको मे बी आप लोग जानते हैं चाहे नहीं जानते हैं, बट 4 अक्टूबर को प्री हुआ था और इसके 18 दिन बाद 23 अक्टूबर को, 23 अक्टूबर को इन्होंने रिजल्ट दे दिया था और फिर 8 जनवरी को इन्होंने मेंस करवा दिया था। अब सोच के देखना कितने दिन है इसके बीच में, इट इज जस्ट लगभग 75 दिन के आसपास। यहां पे है 75 दिन। 2020 में प्री के रिजल्ट और मेंस के बीच में। 2021 में क्या था जब मेरा सिलेक्शन हुआ था, उस टाइम की कहानी तो यार ऐसी है कि 10 अक्टूबर को प्री हुआ था और उसके बाद 29 अक्टूबर को आपका रिजल्ट आया था और फिर 7 जनवरी से इन्होंने मेंस करा दिया था। कितने दिन थे? जस्ट 69 डेज, सिर्फ 69 डेज थे। 7 जनवरी को इन्होंने मेंस करा दिया था। यही वो 69 डेज थे जिसमें मैंने अपना optional तैयार किया था, तो इसलिए मैं कैसे भूल सकता हूँ इसे। तो अब एक चीज़ बताओ यार, 2024 है, खुद लॉजिक लगा के सोच लो, खुद लॉजिक लगा लेना। 2024 है, आपका एग्जाम है 16 जून को। अगर आप देखेंगे डिफरेंस प्री और प्री के रिजल्ट में, तो यहाँ पे इन्होंने 18 दिन लिया, यहाँ पे इन्होंने 19 दिन लिया। तो हम एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं चलो अठारह उन्नीस दिन, अठारह उन्नीस दिन में ये आपको रिजल्ट दे देंगे। तो मैं 20 दिन भी मान लेता हूं, तो इन इधर वे 5 जून तक तो ये, 5 जुलाई तक तो ये आपको रिजल्ट दे ही देंगे, इससे पहले ही दे देंगे। लेकिन ये एक्सट्रीम केस है कि भाई 5 जुलाई तक ये देंगे। फिर भी आपका मेंस कब से है इनकी नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग? 20 सितंबर से। कितना दिन है भैया? 75 के ऊपर डेज हैं। अगर 75 के ऊपर डेज हैं तो ये क्या करा नहीं पाएंगे, 77 दिन में ये आराम से कराएंगे।
तो कुछ नहीं बदला है, इट्स जस्ट कि आपका जो मेंस में जो प्रिपरेशन का 117 दिन मिलने वाला था, उधर के 20 दिन उठाया और उठा के इधर पटक दिया, बस इतना ही बदला है और कुछ भी नहीं बदला है। There is least chances, in my opinion, there is least chances कि वो मेंस पोस्टपोन करेंगे, क्योंकि यूपीएससी को आदत है अपने जो भी एग्जामिनेशंस हैं वो टाइमली कराने की। तो वो कभी भी अगर पोस्टपोन भी करता है ना, तो एक सिचुएशन में, लाइक एक एक्सट्रीम सिचुएशन में ही कर सकता है। अब कोई आपदा ही आ जाए, कोई ऐसा सुनामी आ जाए तो बात ही अलग है, बट डेफिनेटली ऐसा कुछ होने नहीं वाला है। तो द थिंग इज दैट कि they are not going to postpone. तो दिमाग से ये निकाल दो कि मेंस पोस्टपोन होगा, मेंस पोस्टपोन नहीं हो रहा है। बार-बार ये वीडियोस ढूंढना बंद कीजिए कि क्या मेंस पोस्टपोन हो जाए। यार कोई तो इंसान है जो बोल दे कि भैया मेंस पोस्टपोन हो जाए ताकि मेरे मन को शांति मिल जाए। आपके मन को शांति के लिए मेंस पोस्टपोन यूपीएससी नहीं करेगा। यूपीएससी जैसा मैं हमेशा बोलता हूँ इज द किंग, वो अपने अकॉर्डिंग चीजें करता है, उसको मतलब नहीं है आपसे। It knows how to conduct its examination in time, so do not search more for it. Mains postpone नहीं हो रहा है अब, लेकिन इस एग्जाम के टलने के चलते आपको 20 दिन फालतू मिल गए हैं Prelims के लिए। तो अगला सवाल आ जाएगा, सर Prelims के लिए फालतू मिल गए हैं तो क्या कंपटीशन इंक्रीज करेगा? बिल्कुल करेगा। क्यों करेगा? मैं आपको एक छोटा सा ओपिनियन देता हूं। यार देखो, सीधी सी बात है, लाइक लेट्स से अभी आपका जो इंटरव्यू चल रहा है, you know the things, 9 अप्रैल को लास्ट इंटरव्यू है। जैसा इनकी आदत है लगभग एक हफ्ते के अंदर ये रिजल्ट दे देते हैं। आई बिलीव ये 15 अप्रैल तक रिजल्ट आपको दे ही देंगे इन ईदर वे। अब ये जो मेंस के बच्चे थे, सीधी सी बात है, 1100 बच्चों के आसपास का तो सिलेक्शन हो जाएगा। बाकी बच्चों का क्या, जो 2300 के आसपास बुलाते हैं, वो 1200 बच्चे उठेंगे। अब इनके पास Prelims के लिए 2 महीने होंगे लगभग, और 2 महीने ऐसे बच्चों के लिए अक्सर काफी होते हैं। तो दे विल बी इंक्लूडेड, सीधी सी बात है, Prelims के एग्जाम में। तो आपका थोड़ा सा देर आर चांसेस की कंपटीशन इंक्रीज कर सकता है। उसके अलावा ये जो आपके 1100 बच्चे हैं, इसमें से भी बहुत लोग को शांति तो मिलेगी नहीं, क्योंकि ना तो आईएएस बने होंगे ना तो आईएफएस बने होंगे। तो जिनका जैसे ड्रीम ही नहीं था, लाइक कि भाई जिनका ड्रीम ही था कि आईएएस आई, आईएफएस बनना है, तो वो सारे लोग जो सेलेक्टेड भी होते हैं, कई सारे लोग एग्जाम देते हैं दोबारा। तो इसमें से आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं 500 से 600 लोग तो कम से कम दोबारा एग्जाम देंगे। तो ये सारे लोग वापस आपके प्री में आएंगे, तो प्री का डेफिनेटली कंपटीशन टफ होगा। तो ये समझ लेना कि कंपटीशन तो बढ़ने वाला है। और दूसरी बात, ये वो बच्चे हैं जिन्होंने मेंस लिख के सिर्फ लिखा नहीं है, इन्होंने मेंस लिखने के साथ साथ इंटरव्यू भी दिया है।
तो डेफिनेटली कंपटीशन इंक्रीज होगा। तो क्या करना चाहिए? डर जाना चाहिए? नहीं भैया, फेस करना चाहिए। अभी नहीं फेस करोगे तो बाद में फेस करना पड़ेगा। तुम्हें रिजल्ट चाहिए ना, मेहनत करनी पड़ेगी, बस इतना सा है। इन सारे बच्चों को आप पीछे छोड़ सकते हो। देखो सीधी सी बात है, किसी ने ज्यादा नंबर ऑफ अटेम्प्ट दिए हैं, that is not the criteria of selection. आप में दम है, that is the criteria of selection. आपको अपनी तैयारी अच्छी करनी पड़ेगी इनसे, बस इतना सा है। कुछ लोग इस टाइम पे रिलैक्स करेंगे कि यार 20 दिन मिल गए, चल भाई पार्टी कर लेते हैं, मस्ती कर लेते हैं, दारू पी लेते हैं। आपको वो काम नहीं करना है, आपको इस 20 दिन को ढंग से यूटिलाइज करना है ताकि ये जो बच्चे इंक्लूड हो रहे हैं ना, इनको आप एक मुंह तोड़ जवाब दे सको। यही सही रास्ता होगा इस टाइम पे। कंपटीशन इंक्रीज करेगा, ये फैक्ट है, लेकिन डरना नहीं है क्योंकि डर के आगे जीत है, सीधा सा है। तो इस कंपटीशन से मत घबराना, बढ़ेगा, आप अपनी तैयारी इतनी हाई कर लेना कि ये आपसे घबराएं, क्योंकि अभी भी कहीं ना कहीं ये आपके मुकाबले डिसएडवांटेज पे हैं, क्योंकि भैया इन्होंने Prelims की तैयारी नहीं की, आपने Prelims की तैयारी की है, तो इनको आपसे डरना चाहिए, ना कि आपको इनसे डरना चाहिए, सीधा सा है। तो कंपटीशन इंक्रीज करेगा, लेकिन आप अपने आप को बेहतर साबित करो। और वो कैसे कर सकते हो? सीधा सा है, PYQs सॉल्व करो, शॉर्ट नोट्स पढ़ो, स्टैंडर्ड बुक्स पढ़ो, प्रैक्टिस करो, रिवीजन करो, you know the things, ठीक है। तो कंपटीशन बढ़ेगा लेकिन घबराना नहीं है। तीसरी चीज, क्या आपको optional पढ़ना चाहिए? अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मेरे हिसाब से आपको बिल्कुल नहीं पढ़ना चाहिए। यार देखो, इस टाइम पे आपका जो माइंडसेट है वो कौन सा है? आपका जो माइंडसेट है वो आपका टोटली है Prelims वाला माइंडसेट, तो Prelims वाला है ना। अब Prelims वाले माइंडसेट में तुम mains उठा के पढ़ोगे तो तुम्हारा जो इफेक्टिविटी है वो तो डाउन हो जाएगा। तो इफेक्टिविटी डाउन होगी तो पढ़ने का कोई फायदा नहीं होगा। और फिर भी अगर पढ़ने का मन कर रहा है तो आपके जो टारगेट्स हैं, अगर आप फ्री मैराथन फॉलो कर रहे हैं या फिर आप मेरे पेड बैच में हैं या फिर आप मुझे एज ए मैराथन नहीं फॉलो करें लेकिन as a as a teacher, as an educator या फिर एज ए मेंटोर मानते हैं, तो मेरे हिसाब से इस टाइम पे आपको optional के लिए तभी टाइम निकालना चाहिए जब आपके Prelims के डेली के टारगेट्स पूरे हो जाएं, जो आप अपने खुद के लिए बनाते होंगे। कोई ना कोई तो टारगेट बनाते होगे ना आप कि भैया आज मेरे को ये पढ़ना है, वो टारगेट आपने कंप्लीट कर लिया, शाम तक पूरा कर लिया, उसके बाद जब पूरी एनर्जी खत्म हो गई तब optional उठाया, एक बार रिवीजन कर लिया, that that's it, इससे ज्यादा नहीं। लेकिन माइंडसेट अभी अपना चेंज मत करना, क्योंकि आप चेंज कर नहीं पाओगे, क्योंकि Prelims वाला ही माइंडसेट है इस टाइम पे। Prelims ही करना है अभी आपको, Prelims से साइड नहीं होना, क्योंकि Prelims में कंपटीशन बढ़ने के पूरे चांसेस हैं, आसार पूरे हैं, और आपको उसमें अपने आप को साबित करना है। तो मेरे हिसाब से नहीं पढ़ना चाहिए। फिर भी मन है तो तब पढ़ो जब आपके एटलीस्ट दिन भर पूरी पढ़ाई करने के बाद Prelims से आप पक चुके हो, तभी देखना, नहीं तो मत देखना।
What you should do now, this is an important question कि अब आपको क्या करना चाहिए। ये सारी सिचुएशन तो हो गई, अब आपको क्या करना चाहिए। पहली चीज जो मैं आपको सजेस्ट करूंगा, don't change your plan, don't change plan, plan मत चेंज कर लेना अपना। 26 मई को पेपर है ना, इसी हिसाब से चलो कि आपका पेपर 26 मई को ही है। आप में से बहुत सारे लोग, इनफैक्ट ज्यादातर लोग ये बोले थे अगर भगवान मुझे 10 दिन दे देता तो मैं फोड़ के दिखा देता, तो फोड़ के दिखाना भैया, अब मिला है ना 20 दिन, फोड़ के दिखाइए। और वो तभी फोड़ पाओगे जब आप मान के चलोगे कि आपका 26 मई को पेपर है, उसके बाद 10 दिन फालतू मिलेगा, 20 दिन फालतू मिलेगा, आई मीन टू से फोड़ देना उस टाइम पे, रिवीजन प्रैक्टिस और कर लेना, प्लान मत चेंज करना। इसीलिए मैं फ्री मैराथन में जो रन कर रहा हूं, I am not going to change the plan. Plan वही है, 26 मई को पेपर देंगे, 20 दिन और रिवीजन करेंगे और प्रैक्टिस करेंगे। डोंट चेंज योर प्लान, क्योंकि माइंडसेट अभी भी आपका Prelims वाला होगा, क्योंकि Prelims घुमा फिरा के आ रहा है, हल्का सा रिलैक्स जरूर हुए हो, बट इस रिलैक्स में इतना रिलैक्सेशन नहीं कर लेना है कि आपका एग्जाम ही आपके हाथ से निकल जाए। क्योंकि ह-, ये हर साल की कहानी, जब भी एग्जाम पोस्टपोन होता है इंसान पहले टाइम मांग रहा होता है, भगवान मुझे टाइम दे दे तो मैं फोड़ दूंगा, और जैसे ही उसको टाइम मिलता है वो रिलैक्स हो जाता है, और फिर वो वापस जब उस एग्जाम के पास आता है तो पता चलता है उसकी जो तैयारी थी वो या तो जिस दिन से उसने शुरुआत की थी उससे खराब थी, या तो उतने के बराबर थी, तो क्या फायदा हुआ तुम्हें 20 दिन का। तो वो मत करना, don't change your plan, Prelims mindset के साथ ही तैयारी कीजिए, क्योंकि आप माइंडसेट नहीं चेंज कर पाएंगे, मेंस के टाइम पे ही आप मेंस का माइंडसेट बना पाएंगे। दूसरी चीज, देन व्हाट अबाउट mains वाला थिंग, तो इसके लिए ज़्यादा नहीं सोचना है, सीधी सी बात है, सोच के देखो आप Prelims दे के आ रहे हो एंड आपको पता है आप क्वालिफाई कर रहे हो, तो लगभग 95 दिन मिलेंगे। मैं क्यों वेट करूंगा, मैं क्यों वेट करूंगा कि रिजल्ट में मेरा नाम दिखेगा तब मैं तैयारी करूंगा। जिस दिन Prelims खत्म होगा उसके एक दिन के अंदर मैं मेंस में लगूंगा, क्योंकि मुझे पता रहेगा कि मेरा Prelims क्वालिफाई हुआ है, इस हिसाब से तैयारी करूंगा। तो इस हिसाब से तैयारी करो, 90-95 दिन हो-, काफी होते हैं फोड़ने के लिए, अगर आपने अच्छी तैयारी कर ली, सही डायरेक्शन में तैयारी कर ली, और मैं तो हूं ही आपके साथ में। तो सीधी सी बात है, मेंस के लिए घबराना नहीं है। 90-95 दिन आपको जो मिलेंगे ना उसके बाद Prelims के बाद, उस टाइम पे फोड़ देना। सिर्फ 75 दिन नहीं मिल रहा है, हम क्यों वेट करेंगे कि यार Prelims का रिजल्ट आएगा तब तैयारी करेंगे। ये हर साल बहुत सारे बच्चे गलती करते हैं, आप ये गलती मत करना। तो आपको क्योंकि यहाँ पे मेंस वाला माइंडसेट होगा और यहाँ पे आपका Prelims वाला माइंडसेट है, तो Prelims वाले माइंडसेट में आप मेंस की तैयारी कर भी नहीं पाओगे, अच्छे से नहीं कर पाओगे, करोगे भी तो एफिशिएंसी इतनी, अ, लोअर साइड पे होगी कि आपका मन नहीं करेगा पढ़ने का, तो वो मत करो। तो डोंट चेंज द प्लान।
इंस्टेड मेंस के टाइम पे आप 100% एफिशिएंसी के साथ करो। और इवन इफ अगर आपका पढ़ने का फिर भी मन नहीं मानना तो क्या पढ़ें, अगला सवाल आ जाएगा। तो मेरी सलाह यह है कि इंस्टेड ऑफ optional वगैरह जैसी चीज़ों के, आ, को छोड़ के आप वो सब्जेक्ट्स पढ़िए जो आपके प्री और मेंस में कॉमन है, जैसे कि हिस्ट्री का सेक्शन हो गया, ज्योग्राफी का सेक्शन हो गया, जी एस टू में पॉलिटी वाला सेक्शन टॉपिक 1 टू 9 हो गया, या फिर आपका इकोनॉमिक्स वाला सेक्शन हो गया, या फिर इन्वायरमेंट वाला सेक्शन हो गया, या फिर साइंस एंड टेक वाला सेक्शन हो गया। Even you can go on for international relation, ये वाले सेक्शंस पढ़ो। अब उठा के तुम इंटरनल सिक्योरिटी पढ़ने लगोगे, उठा के इंडिया आफ्टर इंडिपेंडेंस पढ़ लो, पढ़ने लगोगे, उठा के आप जी एस फोर पढ़ने लगोगे, उठा के आप वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ने लगोगे, तो समस्या है। अगर मन नहीं मान रहा है तो कम से कम वो सब्जेक्ट तैयार करना जो कि आपके कॉमन सब्जेक्ट्स हैं, ताकि देयर विल बी चांसेस कि वो शायद आपको Prelims का एक क्वेश्चन करने में हेल्प कर दे और आपका लगे हाथों मेंस भी थोड़ा सा तैयार हो जाएगा। तो यही करना, अगर आपका एट ऑल दिल नहीं मान रहा और आपका मन कर रहा है कि मेरे को मेंस के लिए पढ़ना चाहिए, this is the best decision that you can take right now. तो ये आपको करना है। चौथी चीज, this is the time you must not ignore your C SAT. C SAT हर साल बहुत सारे लोग इग्नोर करते आए हैं और बाद में सी सेट उनको इग्नोर कर देता है। 2023 की कहानी पता है। मैं बार-बार लगातार आपसे एक ही बात बोलता हूँ, डोंट इग्नोर सी सेट। सी सेट के वीडियोस बना रखे हैं, देख डालो, थोड़ा सा टाइम मिला है, एक एक दिन में दो दो तीन तीन वीडियो देख डालोगे तो मैथ्स एक अच्छी तैयार हो जाएगी, बेस तैयार हो जाएगा, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस वगैरह से आप आराम से चीज़ों को कर पाओगे। वीडियो 51 पहले देखना, उसके बाद 1 टू 50 दे-, देखना, क्योंकि 51 में मैंने रीजनिंग और कॉम्प्रिहेंशन, प्राइमरीली कॉम्प्रिहेंशन और रीजनिंग में बताया कि क्या आप देखना है, एंड उसके बाद 1 टू 50 it's about the mathematics. तो कॉम्प्रिहेंशन भी आपका ठीक हो जाएगा, आपको बेसिक पता चल जाएगा, एंड रीजनिंग वाली चीज़ें तो ऑल्दो मैंने डिस्कस नहीं किए, but I have told you कि किस टॉपिक पे फोकस करना है, तो वो इस एक वीडियो में कर लोगे, उसके बाद मैथ्स आपका यहाँ से कवर हो जाएगा। And for the G S definitely practice. Sunday को अपना ना, जो संडे का टाइम है, यू मस्ट मेक श्योर कि ये जो संडे का टाइम है it should be devoted to the test. Test जरूर देना है आपको संडे को, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद एक अगला सवाल आता है, what you must not do. This is again very important. क्या करना है वो तो ठीक है, इंपॉर्टेंट है, क्या नहीं करना है। पहली चीज, you must stop searching for those videos जहां पे कोई एक मेंटर तो कह दे, कोई एक सीनियर यूपीएससी मेंटर तो कह दे कि भैया एग्जाम मेंस भी पोस्टपोन होगा, इस, इस रीजन से पोस्टपोन होगा, ऐसा वीडियो ढूंढना बंद कर दो, क्योंकि आप उन लोगों को आपका डर पता है तो वो उसके बेसिस पे वीडियो बनाते रहेंगे मिसगाइड करने के लिए। यूपीएससी को करना होगा तो करेगा, आपको एक्स्ट्रा दिन मिलेंगे, जैसा मैं हर बार कहता हूं, बट क्यों हम अभी से उस चीज में पड़ जाएं? हम मान के चलेंगे भैया हम उस दिन को एग्जाम में हम अपनी तैयारी उस हिसाब से करेंगे, एंड इन ऑल लाइकलीहुड कुछ नहीं बदला है, UPSC is not going to postpone.
बट हमें डर होता है, हमें लगता है यार दिन कम हो गए, एंड हम फिर सर्च करते थे, कोई, कोई एक इंसान, केवल एक इंसान कह दे कि भैया टलेगा, और हमको चूंकि हम सुनना ही वही चाहते हैं इसलिए वो सुनाता वही है। और ऐसे लोगों को आपको सुनना नहीं है। भगवान ने ऐसे लोगों के लिए आपको दो कान दिए हैं, एक कान से सुनो दूसरे कान से निकाल दो और अपनी पढ़ाई में लगे रहो, ये ध्यान रखना। दूसरी चीज, मेंस के लिए आपका 20 दिन घटा है तो इट मीन्स आपको Prelims अपना इंश्योर कर लेना है ताकि मेंस के टाइम पे आप 100%, अ, अ, एक कॉन्फिडेंस के साथ तैयारी कर पाओ। तो you must not search for those videos, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। माइंडसेट अपना आपको मेंस के अकॉर्डिंग अभी करने की कोशिश मत करना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एक माइंडसेट होता है यार मेंस के टाइम पे अभी लाइक 2025 वाले बच्चों से बोलो एकदम Prelims की तैयारी में लग जाओ, नहीं लगेंगे, मन नहीं करेगा। आपका इस टाइम पे Prelims का माइंडसेट, उस माइंडसेट को चेंज करने की जरूरत नहीं है। Don't change your mindset, don't relax, relax का टाइम है ही नहीं आपके पास। Don't relax, don't relax, don't relax, don't relax, you don't have the time for relaxation. आपके पास टाइम नहीं बचा है कि आप रिलैक्स करें, पढ़ाई पे फोकस कीजिए। कुछ लोग इस टाइम पे रिलैक्स करेंगे, कुछ लोग इस टाइम पे रिवीजन करेंगे। आप क्या करेंगे? पढ़ाई कीजिए, टाइम कम है। PYQs डाउनलोड कीजिए, वेबसाइट पे है W W W dot NeeleshAIR four four two. Short notes मैंने दे रखे हैं आपको, ये वेबसाइट है, एक बार विजिट जरूर कीजिएगा, W W W dot NeeleshAIR four four two dot com. इस पे शॉर्ट नोट्स वगैरह भी दे रखे हैं सारे सब्जेक्ट्स के, मैपिंग के लिए भी चीज़ें दे रखी हैं। उसके अलावा Telegram channel UPSC Prelims with NEELESH पे भी शेयर कर रखा है। इन नोट्स को डाउनलोड कीजिए, आपकी स्टैंडर्ड बुक्स हैं, उससे पढ़ के अपनी तैयारी को सशक्त कीजिए। यही है जो आपको इस टाइम पे करना चाहिए। और मैं आपसे यही मिलूंगा इसी चैनल पे जिसका नाम है CIVIL SERVICES WITH NEELESH। अगर हम मेरी बातें आपको अच्छी लगी हो तो do comment, do share the channel and do like the video. Thank you very much.